हर एक महिला को पीरियड्स में होने वाला दर्द बहुत परेशान करता है, इसे ही हम पीरियड्स क्रैम्प कहते हैं। तो आज हम बात करेंगे पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द के बारे में कि उन्हें उस दौरान कितनी परेशानियां होती हैं और हर महिला में इसके लक्षण अलग-अलग तरह के होते हैं, तो कैसे इसे समझेंगे। आपको बता दें कि लगभग 80% महिलाएं अपने जीवन काल में किसी न किसी अवस्था में इसका अनुभव जरूर करती हैं। शुरुआती यानी कि किशोरावस्था से लेकर के रजोनिवृत्ति तक की अवधि में महिलाओं को दर्द से गुजरना पड़ता है। कुछ महिलाओं को इस समय काफ़ी असुविधा होती है। दरअसल पीरियड्स के दौरान लगभग 5% से 10% महिलाओं को गंभीर दर्द होता है। इसकी वजह से उनके स्वास्थ्य पर भी बहुत बुरा असर पड़ता है। जब पीरियड्स होता है तब महिलाओं के पेट में सूजन, एकाग्रता में कमी, अकड़न, मूड में बदलाव और थकान जैसी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में अंत तक बने रहिए, पूर्णतः इसी को समझेंगे कि कौन-कौन सी घरेलू औषधियों का इस्तेमाल करके और किस तरीके से इससे बचा जा सकता है। स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल जीवन जीने की कला में। वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट कर दीजिए ताकि अन्य लोगों तक पहुंच जाए। फिर आइए आज के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले समझते हैं पीरियड्स क्रैम्प के प्रकार क्या-क्या हैं, कैसा होता है, फिर औषधियों के बारे में हम सभी समझेंगे, वन बाय वन समझ लेंगे। थोड़ा सा समय तो आपका लगेगा लेकिन आपको काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी इससे और अच्छा होने में मदद मिलेगी। सबसे पहला होता है प्राथमिक डिस्मेनोरिया। जी हाँ, ये दर्द आमतौर पर पीरियड्स की शुरुआत में किशोरी और युवा महिलाओं में होता है। इस दर्द के कारण उनके गर्भ में खून की कमी होने लगती है। यह दर्द मुख्य रूप से पेट के निचले हिस्से को प्रभावित करता है, लेकिन यह दर्द बढ़ने पर पीठ के पीछे और जांघों के नीचे तक जा सकता है, यानी कि दर्द हो सकता है। इसकी वजह से कुछ महिलाओं को मितली भी आने लगती है, यानी कि उल्टी होने की समस्या होने लगती है। दूसरा है माध्यमिक डिस्मेनोरिया। जी हाँ, ये दर्द एक सीमित समय के लिए नहीं हो सकता है। इस स्थिति में पीरियड्स के दौरान रक्तस्राव होने लगता है और ऐसा लंबे समय तक हो सकता है। माध्यमिक डिस्मेनोरिया कुछ स्थितियों का संकेत हो सकता है। तो अब आइए समझते हैं पीरियड्स क्रैम्प्स से कैसे आप छुटकारा पाएंगे। इस बारे में घरेलू कौन-कौन सी ऐसी औषधियां हैं जो आपके लिए अच्छी होंगी। सबसे पहले तो गर्म पानी की बोतल। पीरियड्स के दौरान अगर दर्द से राहत पाना चाहते हैं तो आपको इसका इस्तेमाल करना चाहिए। पेट और कमर के पास होने वाले इस दर्द से राहत पा सकते हैं इससे। सबसे पहले तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन करें। जी हाँ, ज़्यादा पानी पीने से आपकी बॉडी हाइड्रेटेड रहती है। ऐसा करने से क्रैम्प्स में आपको आराम मिलता है और साथ ही साथ पाचन भी आपका बेहतर रहता है। तो गुनगुने पानी का सेवन करें और हॉट वाटर बैग से सिकाई कर सकते हैं पेट की, इससे भी आपको दर्द से राहत मिलेगी। ये बेस्ट तरीका है, कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा और आपका नेचुरली दर्द कंट्रोल होता रहेगा। अब आइए औषधियों की बात कर लेते हैं। सबसे सस्ता उपाय यही है, लेकिन कुछ औषधियों को भी इसमें इंक्लूड कर लीजिए ताकि और इजीली आपको जल्दी से राहत मिल सके। जैसे कि अदरक। अदरक का इस्तेमाल ठंड के दिनों में चाय के लिए ज़्यादा किया जाता है। आपको बता दें, अगर पीरियड्स के दौरान इसका सेवन करते हैं तो दर्द से राहत मिलता है। तो अब कैसे करें, पानी जो पिएं आप गर्म, उसमें थोड़ा सा अदरक डाल करके और पानी को उबाल लें, वो और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा आपके लिए, दर्द से राहत दिलाएगा। इसके अलावा इस दौरान आराम बहुत करना चाहिए, नींद जरूर पूरी करनी चाहिए और समय पर आप एक्स्ट्रा मेहनत कर सकते हैं, पर इस समय पर आराम जरूर कीजिए। पीरियड्स के दौरान कुछ महिलाओं को तनाव होने लगता है, चिंता होने लगती है, इसीलिए उन्हें ऐसे में पूरा आराम करना चाहिए। उन्हें कम से कम सात से आठ घंटे की नींद जरूर लेनी चाहिए और गहरी नींद, प्रॉपर नींद लेनी चाहिए, तो उनको राहत मिलती है। इसके अलावा हमारे घर में मौजूद एक औषधि है जीरा। जी हाँ, इसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जीरा पीरियड्स के दर्द को कम करने में आपकी मदद कर सकता है। जब आपको पीरियड्स क्रैम्प होने लगे तो आप दर्द से राहत पाने के लिए चाय में जीरे का इस्तेमाल कर सकते हैं या पानी में इसको उबाल सकते हैं। दो चम्मच जीरा लेकर के पानी में उबाल दीजिए और उसका सेवन कीजिए। एक दिन में तीन बार सेवन कर सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम को, या फिर जब भी दर्द लगे तो गुनगुना पानी में इसको सेवन कीजिए, आपको लाभ मिलेगा। एक बार आपने अदरक का सेवन कर लिया, एक बार आपने जीरे का सेवन कर लिया, इससे आपको राहत मिलेगी। इसके अलावा योग का सहारा लें। योग आपको दर्द से राहत दिला सकता है। दरअसल जब आपको पीरियड्स के दौरान दर्द होता है तो आपको थोड़ा सा योग करने से शरीर में रिलैक्सनेस महसूस होती है और रिलैक्स हार्मोन ज़्यादा बनते हैं, जिसकी वजह से दर्द से राहत मिलती है। इसके अलावा हमारे घर में मौजूद होती हैं तुलसी जी, ये भी बहुत अच्छी औषधि हैं। तुलसी का इस्तेमाल लोग तब ज़्यादा करते हैं जब उन्हें सर्दी और जुकाम होता है, इनका काढ़ा बना करके सेवन करते हैं। ठीक इसी तरह से तुलसी पीरियड्स के दौरान होने वाले दर्द को भी कम कर सकती हैं और यह अनियमित पीरियड्स की समस्या को भी ठीक करते हैं, यानी कि आपका पीरियड्स समय पर नहीं आता है तब भी ये औषधियाँ आपके काम आती हैं। अगर आपको लगता है कि आपका पीरियड्स समय पर नहीं आता है, समय के बाद आता है या पहले आता है, तो आप पहले से ही जीरे के पानी का इस्तेमाल शुरू कर दीजिए, आपका पीरियड्स समय पर आने लगेगा और दर्द भी नहीं होगा। इसके अलावा मेथी, जी हाँ, पीरियड्स क्रैम्प में मेथी का इस्तेमाल आपको इसके दर्द से काफ़ी राहत दिलाता है। इसका इस्तेमाल आप केवल मसाले के रूप में ही नहीं बल्कि आप इसका उपयोग दवा के रूप में भी कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी औषधि है। इससे आपके शरीर के अलग-अलग दर्द जैसे कि जोड़ों के दर्द से भी राहत मिल जाती है। ये औषधियों का सेवन करें, लेकिन इसके साथ-साथ जीवन शैली में भी कुछ बदलाव जरूर करें, क्योंकि लाइफ स्टाइल अगर बेहतर रहेगी तो आपको ज़्यादा आसानी होगी। हम ये नहीं कह रहे हैं सभी को ऐसी आदतें होती हैं, लेकिन जो आपको इसमें से कमी दिखे कि आप में भी है तो उसको सुधारिए, इससे आपको राहत मिलेगी। धूम्रपान करने से पीरियड्स के दर्द और बढ़ सकते हैं, इसीलिए धूम्रपान की अगर लत है तो इसको थोड़ा अवॉइड कीजिए, छोड़िए तो ही बेहतर रहेगा आपके लिए। इसके अलावा शराब के सेवन से बचें, किसी भी प्रकार के नशे की लत है तो उससे थोड़ा बचें तो राहत मिलेगी। उच्च फाइबर वाले खाद्य पदार्थ और सब्जियों का सेवन करें, यानी कि वो फल और सब्जियों का सेवन जो छिलके के साथ खाई जाती हैं, जैसे कि आपको सेब हो गया, ये फल बहुत अच्छा है, खीरा हो गया, बिना छिले खाइए। इसके अलावा आप केला का सेवन कीजिए, इसमें भी फाइबर पाया जाता है। इसके अलावा सब्जियों में आप जो छिलके के साथ खाई जाती हैं उन सब्जियों का सेवन कीजिए, फाइबर अच्छी मात्रा में होगा तो फ़ायदा करेगा। इसके अलावा विटामिन ई के सेवन को अपने जीवन में बढ़ाएं, इससे आपको दर्द से काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी और आपकी स्किन भी खूबसूरत रहेगी। यदि आप चॉकलेट, केक और बिस्कुट जैसे मीठे पदार्थों की शौकीन हैं तो थोड़ा इस पर अंकुश लगाइए उस दौरान, नहीं तो आपका दर्द बढ़ सकता है, आपको दिक्कत हो सकती है। ऐसी चीज़ों का सेवन बंद कर दीजिए। बाहर के जो प्रोसेस्ड फूड हैं उनका सेवन कम से कम इस समय पर तो ज़रूर बंद कर दीजिए। अपने भोजन में नमक की मात्रा को कम कर लीजिए और अच्छे से भोजन को चबा करके खाइए। शुगर युक्त पेय पदार्थों के बजाय आप शुद्ध फलों के जूस का सेवन कीजिए, ऐसे में आपके लिए ऊर्जा का कार्य करेंगे और बेहतर रहेगा। और सबसे बेहतर बात कि आप कुनकुने पानी का सेवन जरूर कीजिए, इससे आपके चेहरे पर चमक भी रहेगी, आपकी खूबसूरती भी बढ़ेगी, यानी कि आपको स्वास्थ्य संबंधी भी फायदा होगा और आपके जो पीरियड्स के दर्द हैं उससे भी राहत मिलेगी। आपके बॉडी को डिटॉक्स भी कर देगा, यानी कि आपके लीवर को डिटॉक्स कर देगा, आपकी किडनी को डिटॉक्स कर देगा और इस प्रकार से आपका ब्लड भी डिटॉक्स हो जाएगा। तो आपके शरीर पर अलग चमक रहेगी, दर्द से भी राहत मिलेगी। गर्म पानी तो बहुत सी चीज़ों का इलाज है, तो इसीलिए गर्म पानी का सेवन कीजिए, ऐसे में खास करके आपको राहत मिलेगी। हाँ, किसी किसी को समस्या होती है कि बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगती है, तो ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए, शीशम की पत्तियां ले आइए। शीशम एक पौधा होता है, इसकी पत्तियों को लेकर के आइए, छह पत्तियां लाइए और उनको पीस करके सुबह सुबह चटनी बनाइए और उसे पानी में घोल लीजिए, गर्म पानी में, और उसको पी लीजिए। इससे आपको ब्लीडिंग कम करने में मदद मिल जाएगी। दो दिन तक आप सेवन कीजिए, सुबह शाम सेवन कर लीजिए, या ज़्यादा प्रॉब्लम है, ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है तो सुबह दोपहर शाम को कर लीजिए। जैसे ही ब्लड रुक जाए आप इसको रोक दीजिए, आपको डेफिनेटली फ़ायदा होगा। अगर पीरियड्स समय पे नहीं आता है तो आप आठ से दस दिन पहले से ही, जब आपका समय आने वाला हो उससे पहले ही आप जीरे का पानी पीना स्टार्ट कर दीजिए। जीरे को पानी में उबालिए या फिर रात को भिगो कर रख दीजिए और सुबह उस पानी का सेवन कीजिए। अगर गुनगुना रहे तो और अच्छी बात है, ज़्यादा फायदा करता है। तो इस प्रकार से आप पीरियड्स क्रैम्प्स से राहत पा सकते हैं, यानी कि उस समय होने वाली जो अनियमितता हो, दर्द हो, इससे राहत पा सकते हैं। और हर एक महिला को जीवन में कभी न कभी इस समस्या का सामना करना पड़ता है, तो उनके लिए ये बेहतर तरीका है जिस तरीके से आप अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आपके मन में कुछ सवाल रह गया हो, कोई बात अगर समझ में ना आई हो तो आप सवाल कर सकते हैं, कमेंट करके पूछ लीजिए। हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आपके लिए वीडियो बना देंगे, या फिर हम संडे कमेंट्स बॉक्स लेकर के आते हैं, यानी कि संडे को एक बजे से दो बजे तक लाइव रहते हैं, उसमें आप अपने सवाल कर सकते हैं। वहां पर हम आपके सवालों के जवाब तुरंत देते हैं, यानी कि लाइव सेशन में देते हैं, तो आप वहां भी जुड़ सकते हैं हमसे। इसी चैनल पर संडे को एक से दो बजे तक लाइव आते हैं, या फिर इसी वीडियो में आप कमेंट कर दीजिए संडे को उसका रिप्लाई हम जरूर कर देते हैं। संडे कमेंट्स बॉक्स में आपको बता देते हैं आपके सवालों के जवाब। तो आपको अगर कुछ समझ में ना आया हो तो लिख दीजिए कमेंट्स के माध्यम से, या आपकी कोई और प्रॉब्लम है तो ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। तो नई वीडियो के लिए चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले। साथ ही साथ लाइक कीजिए वीडियो पसंद आया तो, और शेयर कीजिए फैमिली मेम्बर्स के साथ, दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। आपका बस कुछ सेकंड लगता है, लेकिन हमारा मोटिवेशन अप हो जाता है। हम और अच्छी वीडियो आपके लिए लेकर के आने का प्रयास करते हैं, अच्छी जानकारी लाना चाहते हैं, साथ ही साथ अन्य लोगों को इसका लाभ मिल सकता है जिनको आप शेयर करते हैं। तो जिनको ज़रूरत है ज़रूर उनको शेयर कीजिए और अपना कीमती सुझाव और कमेंट ज़रूर दिया कीजिए, क्योंकि आपके कमेंट्स हमें इंस्पायर करते हैं आगे और वीडियो बनाने के लिए। साथ ही साथ आपके कमेंट्स के अकॉर्डिंग ही हम आगे और वीडियो बनाते हैं, वो हमें अच्छा लगता है। तो ज़रूर फीडबैक हम आपका बहुत वैल्यूएबल मानते हैं, क्योंकि आपका फीडबैक जो है वो हमारे लिए बहुत टॉनिक का कार्य करता है। तो अपना कीमती सुझाव चैनल को लेकर के, साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो वो ज़रूर लिख भेजिए कमेंट्स के माध्यम से। फिलहाल आज के इस वीडियो से विदा लेते हैं, इतना ही रखते हैं। जुड़ेंगे नई वीडियो में, तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।